आज है लो माई ये उट्जुडेंस वेल कम टो माई चैनल कोई एक टूडेंट इस वालें इसमें बात करने वाले आपकी यूज आप सम इंपोडेंट एड्यक्टिप्स तो एस्ट्टीट प्लीज बॉडिय को फूल बहुच करें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अगर आपने चैनल को सस्काइब नहीं कर रखा है तो प्लीज चैनल को सस्काइब कर लें ताकि आपको टाइम टाइम अपडेट मिलती रहें तो student start करते हैं हम आज की class को use of some and any student आपका बताया है कि some का जो use करते हैं हम affirmative sentence में countable and uncountable noun दोनों के साथ use करते हैं interrogative sentence में some का use request या commands के लिए किया जाता है ता some के साथ सामा रूप से request जो ली जाने वाली request होती है उसके लिए हम some का use करते हैं student test में हम बात कर रहे हैं कि use of some और any तो some का जो use करते हैं वो use करते हैं हम affirmative sentence में यानि कि countable and uncountable दोनों के साथ आप इसका यूज़ कर सकते हो और अगर हम interrogative sentence की बात करते हैं तो इसमें हम समका यूज़ करते हैं इस्ट्वेंट रुकेस्ट लेने के लिए ना कि रुकेस्ट किसी को देने से यहां इस्ट्रोन्ट आपने सिंगुलर के साथ यूज़ किया यहां पर समका यहां पर और यह जो आपकी वम्नार के साथ यहां पत्रूप Сंग लेग्ं विल्यू गिम में सम मिल्क तो इस्टोरेंट यहां क्या है इसने क्या रॉकेस्ट की किसी से पूछ रहा है कि विल्यू गिम में क्या होता है कुछ क्या तो मुझे कुछ दूद दोगे तो यहां इस्टोरेंट इसने क्या किया है रॉकेस्ट किया इसलिए हमने सम का यूज किया यहां बोला है Can you lend me some rupees क्या तुम मुझे कुछ पैसे उतार दे सकते हो तो यहां पर भी शुर्ण क्या किया है इसने यहां पर इसने request किये किसी से क्या मुझे कुछ पैसे उतार दे सकते हो किश्टन यहां पर books है आपका fruit है uncountable, countable के साथ यहां पर milk भी आपका countable में आता है आपका रुपी है यह भी आपका uncountable noun होता है तो इनके साथ हमने request के लिए यहां पर use किया गया है तो हम जो some का use करते हैं वो हम affirmative में uncountable और countable दोनों के साथ आप use कर सकते हैं अगर हम intuitive की ब एइन्ज इंट्वोगिटिब सेंटेंश में काउंटेवल यह उनकौnt़िवल दोनों के साथ दोनों के साथ यूज़ कर सकते हैं तो इस टेड़ीट्ट वसже x tidak कि और आपका नियुज़ दीगटिब वह आपका नेगेटिब वह आपका आजski तो आ तो यहां इस तो ने डिया verm है आपकाउंटीब लगे आपकोफि आपकाउंटेब हो यहां इस तरीके से यह मताई है क्या किताद है या तुम तम्कुमारे पास कोईस और और यहां पर question किया है यानी इंट्रोगेटिव में किया गया इस्ट्रेंट तो यह काउंटे वाला आपका वो क्या तुम्हारे पास कोई किताब है तो यह आपका यहां पर इस तरीके साफ ने यहां पर कोई आने वाला है तो यहां इसने इंट्रोगेटिव किया है तो यह नेगटिव आपके स्ट्रेंट करते हैं अगर हम बात करें एनी की तो एनी का यूज करते हैं आप नेगटिव में यानी कुछ के संदर में बढ़ते हैं नेक्स्ट आपकी तरह है कि नो एनी नो एनी को हम फ्रीज नहीं मानते हैं इसका यूज कलगता है इस्ट्रेंटिव का आप जहां रखना है कि हम नो और एनी को एक साथ यूज नहीं कर सकते हैं कितन Ranker और इसट्रेंट का उना के लीजह प्राइब और को ऊत्रीज रखना है विऊने इस नहीं है जो आप इसका यूज करोगते हैं आपका यूज अगर पर करते को गलत जाएसे बतागता है कि नो और निविद यहां पर जो बुक को आपको क्वालिफाई कर रहा है तो यहां क्या है इनका अगर हम एक साथ यूज़ करते हैं तो यह आपका रॉंग हो जाता है इसका आपको रहत द्यान रखना है जब बात करते हैं इस्ट्वेंट नेक्स ता तो यूज़ आता है आपको ये अरेम तो यहां बुला है कि नियर के स्परलेटव होता है वो होता है इस्ट्वेंट आपका नेयरेस्ट होता है और नाई का सुपरलेटिव आपका नेक्स्ट होता है इनका यूज हम समीपस्त के लिए नजदी के लिए यूज करते हैं आपका नियरेस्ट यूज फॉर स्पेस और डिस्टेंस और नेक्स्ट यूज फॉर और और पोजिशन सैम इस्टुएंट वो यह आपके यह आपके सुपरलेटिव डिगरी हैं जब आप नियर के और नेरेस्ट की बात करोगे तो यह दोनों फॉर डिस्टेंस के लिए यूज कियाते हैं और नाई और आपका नेक्स्ट यूज कियाता है इस्टुएंट फॉर फॉजिशन के लिए तो जैसे यहां बताया कि राम लि दिस्टेंस के लिए तो आप समझ गया हों कि नियर का यूज हम डिस्टेंस के लिए उस करते हैं यहां बताया कि माई हाउस इस नियर टू दा इस्टेशन यान कि मेरा जो घर है वो कहां पर है वो इस्टेशन के पास में तो यहां भी नियर जो यूज किया गया यह यह यू बोख मिशंट ईए का और टा रहा को जो पूषिस धिटिस्ट की बात आगे तो यह है हमारा क्या वहता रहे हैं आप पूडर या फॉसट Aww है २्हивает Timothy में मिलूगा ऐड़ नेक्स तिसन मैं तिम्हें अगले स्ट्रेसिटेशन पर मिलूगा यह क्या बता रहा scalp और बता रहे हैं कि भाई अब मैं तुमको next station में मिलूंगा यानि कि तुम हो और मैं तुमसे अगले पर तो यह हमें क्या बता रहा है एक order बता रहा है करम लिए दो सब्सक्राइब दसन्सक्राइब ह convicted कंग मर्थुम्स अम्रशुन फर समीब यानीं सब्सक्राइब प्षारी Okay स्थेटर्ट से लिए नेक्स्ट पोईिशन के लिए कि अगर नियर आपका कि समें उसके डिस्टेंस के लिए उसके गया हैंक लिए इस बैट्र टका मच एंड मैंने अम्मच का यूज कुद करेंगे और मैंक यूज किया जाता है यह बताता है इस्ट्रोंड आपका परिमान परिमान मींस होता है quantity को और नेक्स्ट आपका मैंनी तो मैंनी बताया गया संक्या यानि की numbers के लिए हम many use करेंगे इस्ट्वेंट वह यूज करते हैं हम numbers के लिए और मच्झ यूज करते हैं क्वांटिटी यहां बताया है कि मच और मेनी का यूज नेगर्टिव इंट रिटेव इन इंट्रोग्रटिव बाग्यों में किया जा सकता यानि दोनों का यूज कर रहे थे इस्टुएंड बड़ा आपको दिहां रखना है कि हम मच का यूज कहा करेंगे और मैनी का यूज ज अब राकि फिस्त पताज़ा अब कर लोग में तो हमक्या पास यहां बदाई आपका वह सब्सक्राइब के बात करणा कि था बैसा है कि आइवंट मच पैसेंस मेरे मौलग क्या है मैं मेरे पास देरग नहीं है मेरे को कि इस तरीके से नेक्स्ट मौला है कि हैजन्ट मनी many cars तो यहां many use क्या गया for car, car थी बात कर रहा है यानि program में यूज क्या गया और यह हमको बता रहा है हमने जो many use क्या यह बता रहा है हमको number के लिए he hasn't उसके पास क्या है he hasn't many car यानि उसके पास बहुत सारी कार है नहीं है, तो यहां जो much use क्या गया यह यूज क्या गया आपका quantity के लिए और many use क्या गया यह इसके आपका for number के लिए I haven't many chairs मेरे पास chairs नहीं है यानि कुर्सिया नहीं है have you many friends क्या तुमारे पास बहुत सारे friend है या तुमारे बहुत friend है तो यहां इसने एक question मार गया नहीं इंट्रोगेटिव में यूज क्या गया और यहां इसने आपका negative में यूज क्या गया है इस चीज का आप ध्यान रखेगा जो हम much use करते हैं इसने वह use करते हैं quantity के लिए और many use करते हैं आप numbers के लिए लेकिन इसमें बताया गए इसका मतलब यह होगा कि जो हम much और many use करते हैं इसको nominating case के साथ तो कर सकते हैं लेकिन object case के साथ इसका use नहीं कर सकते हैं यहां बताया कि many people come to see the temple much many people come to see the temple तो यहां many जो use किया गया इसने यहां बताया गया है कि many people है वो आपको क्या करते हैं इसको आप subject case में तो आप use कर सकते हो लेकिन आप इसको object case में use नहीं कर सकते हो जैसे बताया कि much milk was required तो यहां जो much milk use किया गया यह आपका nominating case में as subject use किया हमने से लिए हमने यहां much का use कर लिया है लेकिन हम इनका क्या है object case में हम यहां use नहीं कर सकते हैं इनका जैसे यहां बताया गए affirmative sentence में object की तरह अगर हमें use करना हो तो a lot of lots of a large number इसको बना सकते हैं जैसे many people come to see the temple तो यहां बना सकते हो many people come to see the large number into the temple तो हम इसकी जगर पर specific element हमिसे object में case करना जैसे यहां बताया गया है कि much और मैंनी के साथ as how to का use करते हूश करते हैं अगर हम इन के साथ as how to का अगरlerde हम use करते हैं मॉभालान का use subject jeffार ईवन object के साथ हैसे हैं अगर हम इन के साथ as to या much ाच्यूँज करते हैं इसको हम subject और आपका object हम दोनों ही case में इसको आप यूज कर सकते हैं कैसे यहां बताया कि she has too many friends यानि उसके बहुत सारे friends हैं तो यहां हमने जो to use कि आपके यहां तो हमने यहां इसको object case में यहां यूज कर लिया है I don't have too much milk मेरे पास question बहुत ज़्यादा दूल नहीं है तो यहां पर हमने इसको object case में use कि आगया है यहां ऐसे you can talk as much water as you need you can take as much water as you need यानि तुम जितना चाहतो ना अपने दिरुट के साब से पार्निया आप ले सकते हो तो यहां हमने water यूज क्या है तो यह आपकी quantity के लिए हमने यहां पर मच को यूज क्या स्ट्रेंट इस तरीके से आप इनका मच अगर इनके साथ हम to as और how को अगर हम यूज करते हैं तो इनको इस्ट्रेंट आप subject और object दोनों की तरह आप इनको यूज कर सकते हो next next important आपका adjective instrument whole and all जब हम बात करते हैं इस्ट्रेंट whole का यूज जब हम एक adjective की तरह करते हैं तो इसके साथ हम दका यूज करते हैं जब student हम् whole को गर हम as adjective यूज करते हैं तो इसके साथ इस्ट्रेंट आपको दका यूज करना जासे He pasted the whole day यानि कि उसने क्या है अपना पूरा दिन खराब कर दिया हमने as adjective किसकी बात कर रहा है पूरे दिन की qualify कर रहा है तो यहां पर हमने the case I work the whole day यानि कि मैंने पूरी दिन काम किया हमने इसको hold यहां पर as adjective यूज किया गया है तो स्टूनेंट हमने आपर the ka use कर ले यानि अगर हम होल का अगर हम यूज़ करते हैं एस अडेक्टिग तो हम उसे पहले क्या करेंगे टुरेंट हम दका जाते बाज़त की जो बात बताता है आपका तो इससे पहले आपको दा लगाना और बाद में इस्टुट आपको क्या लगाना है आफ का यूज करना है तो यहां है थे तो यहां इस्ट्रेंट आपने हूल को यूज़ किया कैसे यूज़ किया है एस प्रॉपर किसी बात करें चुर्ण हम बात करें प्रॉपर प्लेस आपका इंडिया यहां पर तो इससे पहले आपने Off का यूज किया और ऑऔर से पहले हमने यहाँ पर लिए आपका राइट हो जाएगा इसके पहले हमें हमने दधकिया हो यूज के आपका यूज किया है उसके बाद आपने यहां और हमने आफ का यूज किया है वाज इन दा ग्रिफ आफ डॉट यानि कि जो पूरा राजिस्तान है वो क्या है ग्रिफ में से उता है एक जगड में आने कि सूके की चुपेट में कि नेक्स जिसी में बतायागा एक हम जब आल का यूज कि जब आल का यूज कि प्लॉरल नाउन के साथ करते हैं तो आल के साथ हम दा का यूज करते हैं पसे इस नाउन और प्रोनाउन के साथ आल हमेशा उससे पहले आता है एक जहां बात की जाएगी आपकी पसे से जानी जो औरिकार दिखाने वाली जो आपके नाउन और प्रोणाउन होते हैं उनसे पहले हम दर लगाते हैं जैनि अच्छाइब लॉन से पहले हम अल का यूज करेंगे यानि पसे नाउन और प्रोणाउन से जैसे यहां बताए गए है कि All the students were happy तो यहां इस्टूरेंट आपका All कैसे यूज किया गए यहां हमने इसको प्लूरल नाउन से पहले यूज किया है यानि कि All का यूज करते हैं इसके तरिके से इससे पहले आपने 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 अओकर यूज किया स्टूरेंट लेकिन यहां यहां यूज किया आई all my friends went to party यानि मेरे जितने मित्र थे वो सब आंगे पार्टी में चले गए तो यहां all यूज़ करते जो आपकी plural noun होती है plural noun से पहले हम पसे से पसे से भी यहां अधिकार दिखा रहा है और उससे पहले हमने all पसे से इस्टॉनट और कमाई का यूज कि एफ माई का इसे पहले आप को हाल का यूज करना इस तरीके से यह इस्पेंड ऐसमरिय ऎनर कि उसके अपने पाइसे खर्ज कर दिये यहां आप फिर यूर्ण या यूर्ण इसी को उकटे है यह आप ने नाउन आपका ये इस यानि इसने फुद के यानि उसके पैसे खर्च कर लिए तो उससे पहले रहे उसके बाद आपने आपको नाउन यूज कि आ नेक्स्ट इस्ट्वेंट आपका और आज की वीडियो का लाश्ट टॉपक्यास का यूज ऑफ बॉट चैब हम बहुत का यूज अगर हमें इस्ट्वेंट कैसे करना है उसके वारे हम जानेंगे यहां पर अगर स्टूरेंट मैं काना चाहंगा अगर आपको फसन नहीं तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और कमेंट भी क्या करें और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर रहा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें बात की इस पॉइंट डाले गाएं एपी सी से एपॉइंट में बताया कि बहुत का यूज जब हम बाक में एक एड़्यक्टी बी तरह करते हैं तो इसके जात हम दह का यूज करते हैं इस जो आपका जैसे होल था और आप इसन घर्ण को हम मैं जानता हूं जहां है अम बात करते हैं के बहुत से पहले हम दका यूज नहीं करते हैं यहां से मताया कि दका यूज बहुत कह रहा हैं से पहले कभी नहीं कैने नेव chilli त Christians बहुत का मी कला कि यहां Tim कussa यहां उसका गाँ प Sym कर लेकिन और नहीं को की दिखतले करते हैं स्टंद के अब किसा डाइब शूद्च लेकिन हम बहुत का रहां है नहीं नहीं बहुत के किसे इसने हुढ और तो नेच्ट बताया आपका वीफॉइंट में कि पर्सनल प्र्णोन के साथ बौट ऑफ और क्यों सब्सक्राइब करते हैं इस्टोट यहां इनके साथ हम किसका यूज़ करते हैं student both of ऐसे यहां आपका यूज़ क्या गया है और नेक्स्ट बताएगा बट.not की जगे हम neither of them यानि कि अगर आपका बोला जाता है कि नेगेटिव में अगर आपका आता है कि बहुत डॉट डॉट नॉट की जगह हम किसका यूज़ करेंगे इस्ट्वेंट नाइधर ओफ तैम यानि उनमें से कोई भी नहीं जब हम बात करते हैं बहुत का यूज़ हम प्रोनाउन के बाद आपजेक्ट की तरह यूज़ करते हैं यानि कि जो आपका इस्ट्वेंट बहुत आता है वह उसका यूज़ हम प्रोनाउन के बाद हम एस ऑब्जेक्ट यूज़ करते हैं जैसे हम बताया कि नाइधर ओफ दैम इस उनमें से कोई भी यहां पर नहीं है अगर हम यह यह यूज़ करते बहुत नॉट तो यह स्ट्वे मैंने बताया कि लवाद हम बॉर्णाण यह वार्णाव के बाद हम बादए मशा अपका जांग करम की तरह थी और आप 순간 हम यह जांग बहुत की एक था रहन पर पच्णान अर जांगे यह एक उड़्यों कि दो प्लीज दिग को फूल बॉज करें थैंक्च for वाचिन subscribe to our channel by clicking the subscribe button, click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel